जांजगिर चापा जिले के चापा थाना शेत्र के तहसिल रोड मिस्थित डॉक्टर मुकेश सिंग के वीनस डाइगनौस्टिक सेंटर पर सोनोग्राफी और टेस्ट कराने पहुचे लोगों ने उस समय हंगामा मचा दिया जिस समय डॉक्टर की गैर हाजरी पर कमपाउंडर बैठा हुआ सोनोग्राफी कर रहा था देखे ग्लिप्स.in पर संगवादाता संतोष प्रधान की ये खास रिपोर्ट वीनस डाइगनौस्टिक सेंटर पर टेस्ट कराने पहुचे लोगों ने डॉक्टर मुकेश सिंग की अनुपस्तिती में वहां मौजुद कर्मचारियो को टेस्ट करते देखा और इसकी जानकारी फोन से चापा SDM और स्वास्त विभाग को दी डाइगनौस्टिक सेंटर के बाहर हंगामा मचाने लगे मरीज के परिजन हंगामा बढ़ते देख डाइगनौस्टिक सेंटर के कर्मचारी सोनोग्राफी सेंटर छोड़ ततकाल फर अपस कराकर डाइगनौस्टिक सेंटर के डॉक्टर मुकेश सिंग की अनुपस्थिती का पंच नाम बनाकर उच्च अधिकारियों को अगरीम जाज के लिए भेजा गया है वहीं जिला चिकित्सा अधिकारी जांजगीर के दिशा निर्देश पर डाइगनौस्टिक सेंटर कड़ी कारवाही करते हुए इसे बंद कर देना चाहिए कोई गर्वती के साथ में इस टाइब का बता रहे हैं कि बच्चा स्वस्थ है करके या अस्वस्थ बता देना रिपोर्ट गलत आएगा तो यह बहुत बड़ी बात है इस पे थोड़ा ध्यान दिया जाए ये बंद हो जाना चाहिए ऐसा में तो लोगों की जान से असी सेंटर में आया हुआ हूँ और जाच पूरी जाच करेंगे और जाच के बाद जो भी नियमान सर करवाही होगा और कलेक्टर सर के माध्यम से यहां पर पूरी करवाही की जाएगी अगर गलत पाया जाएगा तो सील किया जाएगा इसमें पूरी डिटो टीम ही बना की पूरा की जाएगा अभी साद नायवता सील लर्मेडम आई हुए थी तो उन्होंने कुछ सील करके या कुछ पंचनामा का तयार करके गिया गया है और अभी SDM सर से पोन के माध्यम से मेरा बात हुआ है तो वो कल सुबेरे हम लोग फिर दस दिनों से आप लोग के थूप जिसमें डॉक्टर रेनी की अनुपस्थी थे और कमपाउंडर के द्वारा सोनोग्राफी कारी किया जा रहा है अभी निर्देश दिया गया है कि जितने लोगों का पैसा लिया गया उनको दिया जाय करके आगे से हम अभी पंचनामा तया द्वार करके लिए जा रहे हैं जिसको हम लोग आगे आरवट करींगे वीनस डाइनॉस्टिक सोनोग्राफी सेंटर द्वारा बगयर डॉक्टर के कमपाउंडर द्वारा सोनोग्राफी रिपोर्ट देने पर भढ़के मरीज के परिजन और स्थान ये लोगों ने काफी ना